तो गाइज मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India. स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में जो कि होने वाली है हमारी Q and A video. And because ये है year of announcements, let me make this announcement कि अब से हर फ्राइडे आपको Q and A video Wrestle India पे देखने को मिलेगी। ये परफेक्ट दिन है स्मैकडाउन रॉ के बाद और उससे पहले बीच में काइंड ऑफ पड़ता है जहां पे हम अच्छे से आप लोगों के क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं। तो हर थर्सडे को मैं शाम को या दिन में एक कम्युनिटी टैब पर पोस्ट डालूंगा जहां पे आप अपने क्वेश्चंस छोड़ सकते हैं और डेफिनेटली बेस्ट क्वेश्चंस मैं उठाने की कोशिश करता हूं जितने ज्यादा से ज्यादा हो सके एक वीडियो के हिसाब से। तो एवरी फ्राइडे आप लोगों के साथ इंटरेक्ट करने का मौका मिलेगा। और आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं सीधा अब अपने क्वेश्चन नंबर वन से, ज्यादा टाइम वेस्ट करेंगे नहीं। और ये आता है स्पीयर सिटी ऑफिशियल की तरफ से, कहते हैं has Jimmy Uso's placement in the bloodline faction been weaker than the others, यानी कि क्या जिमी ऊसो की बुकिंग बाकी मेंबर से अच्छी नहीं है। वो कहते हैं रीअलाइनिंग जो रोमन रेंस के साथ उनकी हुई थी, वापस रोमन के साथ जोड़ना कहीं ना कहीं उनके लिए एक सेटबैक था, वो उनको फायदा नहीं हुआ उस चीज से। अगर जिमी अपनी स्टोरी को कंटिन्यू करते और सोलो के साथ जुड़ जाते उसी तरीके से जैसे कि जे पहले रोमन के साथ जुड़े हुए थे, तो शायद उनका करियर थोड़ा सा ज्यादा बेटर हो सकता था। इस चीज को मैं अग्री भी नहीं करूंगा और डिसअग्री भी नहीं करूंगा, because जे और जिमी के बिल्कुल अलग पाथवेज रहे हैं। जे ने तब एक्सेल किया था रोमन के साथ जब वो स्टोरी की जरूरत थी और जिमी इंजर्ड भी थे, तो एंगल में सेंस बनती थी। I don't think कि सोलो खुद अपने आप में उतनी बड़ी सुपर पावर दिख रहे हैं जितनी रोमन रेंस दिख रहे थे कि उनके साथ अगर जिमी ऊसो लग जाते तो जिमी का भी कोई बहुत ज्यादा फायदा होता है, ये मेरा मानना है। अगला क्वेश्चन आता है मिस्टर ट्राइड जीरो वन की तरफ से और ये पूछते हैं भाई Rohit भाई के साथ आपकी दोस्ती कब से है, big fan, please pick my question. तो थैंक यू सो मच भाई वीडियोस देखने के लिए, और मैं यही बोलूंगा आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लें because the content just keeps getting better on Wrestle India. लेकिन Rohit की जहां तक बात है, अगर जानने का सवाल है तो ऑब्वियसली छः सात साल से ज़्यादा हो चुके हैं मुझे Rohit को जानते हुए, लेकिन हमने काफ़ी सारा काम इकट्ठे भी किया है और उसके अलावा बिहाइंड द सीन्स भी हम बहुत टाइम से बातें करते रहते हैं, आपस में एक दूसरे को जानते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें एक दूसरे से डिस्कस कर चुके हैं। तो कोई एज सच टाइमलाइन तो नहीं, लेकिन छः सात साल से हम एक दूसरे को जानते हैं, तो काफ़ी हमारा प्रोफेशनल पर्सनल जो है कनेक्शन स्ट्रॉन्ग है। And hopefully because it is the year of announcements, you have to stay tuned. Okay, next question आता है शुभम की तरफ से, ये पूछते हैं do you think Solo Sikoa has failed to prove himself despite getting a lot of limelight? To me he doesn't come across as a leader but more like a clown. What's your take on his performance and persona? ये कहते हैं कि भाई सोलो उतने अच्छे नहीं दिख रहे, क्लाउन दिख रहे हैं, जो एक्सपेक्टेशन थी जितनी उनको लाइमलाइट मिल रही है उतना वो अच्छा कर नहीं पा रहे। तो मैं ये बोलूंगा कि कहीं ना कहीं फिर से ना तो अग्रीएबल है ना डिसअग्रीएबल है, because सोलो को अभी उतना टाइम नहीं हुआ है उस पोजीशन में और स्टोरी लाइन अभी अपनी पीक से बहुत दूर है। जब वो पीक करेगी तो समझ आएगा कि सोलो कितने स्ट्रांग लग रहे हैं अगेंस्ट अनदर ब्लड लाइन जो उनके सामने खड़ी है, जिसके लीडर रोमन रेंस बनेंगे अगर वो डायरेक्शन WWE लेती है। लेकिन अभी तक कहीं ना कहीं Solo Sikoa पहले से तो बहुत बेटर कर रहे हैं, पहले तो वो बिल्कुल भी बोलते नहीं थे, अब एकदम से उनको वो लीडर रोल में डाल दिया गया है तो उनके लिए भी कुछ अलग एक्सपीरियंस रहता है, तो आई थिंक उस वजह से अभी उनको थोड़ा टाइम लगेगा। अगला क्वेश्चन आता है यहाँ पे सुजाई की तरफ से और ये बोलते हैं भाई ब्रो क्या आपने रेसलमेनिया जाने का कोई प्लान बनाया है, यूएस में जाके आप बनाया हो कभी जाने के लिए प्लान, तो भाई ये ज़रूर है कि अपनी ड्रीम लिस्ट पे, जो बकेट लिस्ट जिसको कहते हैं, उस पे ये रेसलमेनिया यूएस में जाके देखने का जो ड्रीम है वो हर किसी रेसलिंग फ़ैन का है, वो सिंपली मेरा भी है। अगर मैं कनाडा में होता तो मैं भी थोड़ा ज़्यादा ईजी रहता यूएस तक जाना, लेकिन definitely it is on the list. अब ये तो नहीं बोलूँगा कि अगले साल या उससे अगले साल, लेकिन करेंगे ज़रूर एक ना एक बारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है यश की तरफ से, बोलते हैं जैसे कि हम लोग सब जानते हैं WWE ने Indian wrestlers को रिलीज कर दिया है, सो क्या इन फ्यूचर WWE की इंडिया में शो करने की पॉसिबिलिटी खत्म हो गई है? तो इस बात को मैं ये तो नहीं बोलूंगा पॉसिबिलिटी खत्म हो गई है, मे बी WWE India को एक अलग मार्केट की तरह देखती है और प्रेजेंटली इतनी सारी और मार्केट्स हैं WWE के पास एक्सप्लोर करने के लिए कि इंडिया आना उनकी प्रायोरिटी इतनी बड़ी है नहीं। एंड I don't think कि Indian wrestlers को निकालने का कोई डायरेक्ट इंपैक्ट होगा इंडिया में शोज करने के लिए। I know कि उनको ज़रूरत होगी इंडियन फेसेस की जब वो इस कंट्री में आके शो करेंगे, लेकिन एकदम immediate I don't think WWE अभी इंडिया के बारे में सोच रही है, because अगर ऑनेस्टली आप भी सोचो तो कौन आखिर उतने पैसे खर्च सकता है, कौन उतना अफोर्ड कर सकता है जो WWE की आस्क रहेगी इंडिया में आके शो करना। Because Europe में लोग पैसे खर्चते हैं इसलिए WWE वहाँ पे जाती है। ऐसा नहीं है कि उनको इंडिया से कोई लगाव नहीं है या फिर वो हेट करते हैं। अगर ये मार्केट अपना बिजनेस ऑफर करती है WWE को तो definitely they will come to India. Next question है उस्मान की तरफ से, how many years Roman Reigns will wrestle? तो बेसिकली ये पूछ रहे हैं कब उनकी रिटायरमेंट हो सकती है। 39 ईयर्स के हैं Roman Reigns and I think अभी पीक पीक की अगर मैं बात करूं वो भी part time on and off, अगर रोमन रेंस बिल्कुल WWE में फोकस रहें और करते रहें इसको तो 2 से 3 साल तो कहीं भी नहीं गए। I think he has to do it. जबकि I know कि उन्होंने कहीं ना कहीं अपने इंटरव्यू में बोला था कि 40 ईयर्स तक वो इस चीज़ को फुल टाइम करेंगे, पैशन से करेंगे और उसके बाद मे भी थोड़ा कम कर देंगे, लेकिन 2-3 साल I think Roman Reigns is going to do it, जब तक उनको ऐसा नहीं लगता कि अब वो पासिंग द टॉर्च वाली मोमेंट आ गई है और WWE को और कोई कैरी कर सकता है। अगर मैं यहाँ पे थोड़ा कम भी आऊँ या फिर अब मैं पार्ट टाइमर हो जाऊँ, एक प्रोबेबिलिटी उसकी बन सकती है, लेकिन रोमन रेंस अभी एकदम से कहीं नहीं जाने वाले। अगला क्वेश्चन आता है डेमो गॉड की तरफ से और ये बोलते हैं Roman Reigns returns with heel. सारे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो फेस की तरह आएंगे, बट ट्रिपल एच सबको सरप्राइज कर दें और सोलो को रैक कर देंगे एज अ हील, और फेस टर्न करने की बजाय और ट्राइबल चीफ क्राउन की बजाय वो हील ही रहेंगे, उसको दोबारा चेज नहीं करेंगे। And bloodline will always be better in heel. If Roman is face then there are no any not any strong characters, heel characters जो कि अगेंस्ट जा सकते हैं ब्लड लाइन के। और व्हाट इज योर ओपिनियन ये पूछते हैं। कहीं ना कहीं पॉइंट में सेंस जरूर है, लेकिन जो करंट स्टोरी लाइन चल रही है उसमें रोमन रेंस की मैंने बात करी थी एक वीडियो में कि वो वापस आएंगे तो ऐसे नहीं आएंगे कि एक बेबी फेस है जो उछल रहा है, कूद रहा है, हंस रहा है, बिल्कुल भी नहीं। वो एक वो एंटी हीरो की तरह आएंगे जो कि भाई हीरो तो है स्टोरी में, लेकिन उसके एक्शंस हीरो वाले सारे नहीं है। तो हील एक्शंस के साथ लेकिन लोगों की चीयर लेने वाला kind of Stone Cold Steve Austin, उस टाइप का जो कैरेक्टर है वो रोमन रेंस को दिया जाएगा। लेकिन इस स्टोरी में वो हील पूरा बन जाए और वो भी एक हील ग्रुप के अगेंस्ट ही जा रहे हैं, वो इतना लॉजिक बनेगा नहीं, because story line usually WWE ऐसे बनाती नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आता है हृदय की तरफ से और ये बोलते हैं Drew McIntyre versus CM Punk versus Seth Rollins triple threat match जो है वो होने ही वाला है, तो कब वो हो सकता है? क्या समर स्लैम टू अर्ली है? क्या वो मेन इवेंट कर सकता है अगले साल की रेसलमेनिया को? तो रेसलमेनिया डेफिनेटली एक ज़्यादा पॉसिबल चॉइस है, समर स्लैम में तो इम्पॉसिबल है बिकॉज आई थिंक जब तक ड्रू मैकिंटायर और सीएम पंक की स्टोरी लाइन आगे नहीं बढ़ जाती है, उसमें तीन चार मैच नहीं देखने को मिल जाते हैं, तब तक वर्ल्ड चैंपियनशिप में उनको लाना और उसके बाद सेथ रॉलिंस को भी सेम चीज़ के अंदर घुमाना, वो उतनी लॉजिकल नहीं बात बनेगी। लेकिन मैं मज़ा आएगा देखने में कि इस साल की रेसलमेनिया की story next year kind of repeat हो और एक बंदा कॉमेंट्री पे बैठा था वो भी मैच का पार्ट होगा नेक्स्ट ईयर एट रेसलमेनिया। अगला क्वेश्चन आता है लव्य की तरफ से और ये पूछते हैं your view on this, Seth Rollins Damian Priest को हरा दे मनी इन द बैंक में और सीएम पंक सेथ रॉलिंस को चैलेंज करेंगे समर स्लैम में, कंफर्म करने के बाद कि वो क्लियर हो चुके हैं, लेकिन Drew McIntyre Money in the Bank जीत के कैश इन कर लेंगे सीएम पंक पे और 12 साल में उनकी पहली WWE चैंपियनशिप विक्ट्री को ड्रू मैकिंटायर जो है वो स्क्रू कर देंगे और अपना फुल रिवेंज ले लेंगे ऑन सीएम पंक। भाई बहुत अच्छे तरीके से इसको प्रेजेंट करा गया है बिकॉज मैंने भी इसके बारे में सोचा नहीं था और बहुत अच्छी डेप्थ थिंकिंग के साथ, लॉजिक के साथ ये पॉइंट रखा गया है। तो डेफिनेटली लव्य अगर ये होता है I am all in on this. अगर WWE करना चाहती है तो मजा आएगा बहुत ही ज़्यादा देख के और क्लेवर स्टोरी टेलिंग होगी वो सीएम पंक और ड्रू मैकिंटायर की स्टोरी को और आगे खींचने की। और अभी हमने बात करी सेथ रॉलिंस को इन्वॉल्व करने की, तो अगर सेथ रॉलिंस ऑलरेडी एक चैंपियनशिप फ्यूड दे देंगे सीएम पंक के साथ वन ऑन वन वो मैच समर स्लैम में, तो सारे लोग जो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि समर स्लैम में ड्रू वर्सेस पंक देखने को मिलेगा, उसके बजाय Seth versus Punk is a very good alternative. अगला क्वेश्चन आता है सूर्यांश की तरफ से और ये बोलते हैं भाई कनाडा का क्या हुआ, पढ़ाई पूरी हो गई या वापस जाना है, और अगर इंडिया में ही हो तो एक वीडियो Rohit चेतन के साथ मिलकर द शील्ड दिखवा दो। तो भाई I don't know कि आप लोगों का ही ये सब कुछ मैजिक है कि आप इस पूरी ट्रियो को शील्ड बोलते हैं इंडिया की कम्युनिटी की, रेसलिंग कम्युनिटी की। लेकिन अभी कनाडा की अगर मैं बात करूं तो I am back for now, छुट्टी पे हूं आप कह सकते हैं, लेकिन पढ़ाई वगैरह सब कुछ मेरी कंप्लीट हो चुकी है, तभी मैं ऑब्वियसली वापस आ सकता हूँ, इतना टाइम यहाँ पे लगा सकता हूँ। और याद आ रही थी आप लोगों के साथ थोड़ी बातचीत करने का मन था, and as I say again and again it's the year of announcements, तो कुछ तो हो ही रहा होगा तभी हम वापस आए हैं और आपके लिए कुछ लेके आएंगे बहुत ही जल्द, स्टे ट्यून्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्लाउड की तरफ से और ये बोलते हैं do you think that title changes should be more often like it used to be in attitude era. वैसे क्या इंडिया इस बार वर्ल्ड कप जीतेगी? भाई फाइनल में पहुंच गए हैं, एक और मैच है, लेकिन एक ही मैच था वर्ल्ड कप 50 ओवर में, मैं कुछ उल्टा नहीं बोलूंगा, जीत जाएंगे उसके बारे में बाद उसके बाद उसके बारे में बात करेंगे, तब सेलिब्रेट करेंगे, तभी मजा आएगा। I hope India does it, और हर कोई इंडियन क्रिकेट का जो फैन है वो यही चाहता है। लेकिन title changes should be more often, I think अगर उस टाइटल रेन की हम बात करें और वो इतनी अच्छी नहीं है, जैसे मिज़ और आर ट्रूथ कुछ खास नहीं कर रहे थे, फिर सेंस बनती है कि हरा दो, लेकिन एक अच्छी टाइटल रन को जल्दी खत्म करना भी is not a good idea. अगला क्वेश्चन यहाँ पे आता है एन एच सी एस प्रज्वल की तरफ से और ये बोलते हैं मोस्ट ऑफ देम प्रिडिक्ट कर रहे हैं कि जे मनी इन द बैंक जीतेंगे, और मैंने भी अपनी प्रीवियस वीडियोस में कुछ ऐसा ही बोला है और ये ऑब्वियस हो जाएगा क्योंकि वो मनी इन द बैंक के पोस्टर पे भी हैं। ये बोलते हैं कि क्यों ना ऐसा किया जाए कि ब्लड लाइन कॉज कर दे जे को मनी इन द बैंक जीतने के लिए और इसकी वजह से वो वापस एंटर कर पाएंगे ब्लड लाइन की फ्यूड। वो कहते हैं तीन चार साल से मैं वीडियो देख रहा हूँ, keep coming with unique content, different content, but love and respect my brother, thank you so much. और एक अनबिलीवेबल फिर से आप लोगों ने अच्छी बातें लिखी हैं, मस्त कमेंट्स दिए हैं जो पढ़ के मजा आ जाता है। ये आउटलुक ही बहुत बढ़िया है कि जे को अगर वापस ब्लड लाइन के साथ लड़ना है और रोमन रेंस के साथ अपने भाई के साथ रीयूनाइट होना है तो उसका कोई रीजन भी तो होना चाहिए। ऐसे ही थोड़ी एक रैंडम दिन जाके जे ऊसो बोलेंगे कि भाई मैं वापस आ रहा हूँ तुम्हारे साथ, क्योंकि उन्होंने भी इतना टाइम लगा के सोच समझ के ब्लड लाइन को छोड़ा था और वो अपने आप को पुश करना चाहते हैं WWE में टुवर्ड्स दैट वर्ल्ड चैंपियनशिप. तो ये देखने में मैं बहुत इंटरेस्टेड होऊंगा और अगर Money in the Bank Drew McIntyre जीत रहे हैं तो ये जे ऊसो के लिए दिखाना भी बहुत परफेक्ट हो सकता है। अगला क्वेश्चन है अभिजीत की तरफ से, what's the difference between the view points of people in Canada and India for WWE and pro wrestling? ये भी एक बहुत जबरदस्त क्वेश्चन है and I am liking the questions because आप लोग डिटेल में जा रहे हैं और आपको जाननी है वो इनसाइड चीजें जो मैं आपको बता भी सकता हूँ। कनाडा में लोग जो रेसलिंग को है वो एज अ स्पोर्ट देखते हैं, इंडिया में रेसलिंग को लोग एज प्रोफेशनल रेसलिंग या फिर एज अ WWE देखते हैं और उस तरीके से उसके बारे में बात करते हैं। बाहर प्रोफेशनल रेसलिंग एक बहुत कमाल का स्पोर्ट माना जाता है और वहाँ पे अकेडमीज हैं, रेसलर्स हैं, छोटे छोटे शोज होते हैं, अरीनाज छोटी छोटी होती हैं, इंडी शोज जहाँ पे आप जाके देख सकते हैं और उनको सपोर्ट किया जाता है, रेसलर्स भी उसको प्रमोट करते हैं। तो छोटे छोटे रूट्स पे भी वो फैला हुआ है, जैसे कि हम कह सकते हैं बाकी स्पोर्ट्स इंडिया में फैले हुए हैं, उतना रेसलिंग अभी नहीं फैला है और उसकी वजह से लोगों की परसेप्शन भी अलग है, वो काफ़ी इंजॉय करते हैं। और जैसा कि पहले भी मैंने बोला, वो अपना बिजनेस, अपने पैसे जो है उस पर खर्चना चाहते हैं, उसको एंजॉय करना चाहते हैं। इंडिया में मे बी लोग उसको उस तरीके से सोचते नहीं है, ज़्यादा थिंकिंग इंडियंस की ऐसी रहती है कि यार इतना महंगा क्यों है या फिर फ्री क्यों नहीं है या फिर बार बार क्यों नहीं आ रही WWE, लेकिन उसके पीछे के बिजनेस के जो पॉइंट्स होते हैं वो लोग उतना सोचते नहीं हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं तो Rohit पूछते हैं यहाँ पे wyatt six versus bloodline का वॉर गेम्स मैच होना चाहिए। माय गॉड! और ट्रिपल एच ने पैट मैकेफी शो पे कहीं ना कहीं हिंट तो ड्रॉप किया था कि अभी इतनी सारी स्टोरी लाइंस चल रही हैं वायट सिक्स की, ब्लड लाइन की, सोचो अगर वो दोनों एक दूसरे के आमने सामने आ जाएं। और तब से रूमर्स शुरू हो गए कि ये दोनों फैक्शंस आमने सामने आएंगी। अनबिलीवेबल हो जाएगा अगर ऐसा होगा। लेकिन मैं चाहता हूं WWE दोनों को एक बार अपनी अपनी फ्यूड्स दे के एस्टैब्लिश कर ले as absolute monsters on the roster, और उसके बाद जब ये फैक्शन कोलाइड करेगी तो क्लियरली वो शील्ड वर्सेस वायट फैमिली वाला जो हमको नॉस्टैल्जिया मिलेगा वो हमें जानने को मिलेगा यहाँ पे। इसके बाद बात करते हैं, अगला क्वेश्चन आता है मोक्ष की तरफ से, मोक्षा की तरफ से। और आयुष भाई, ये साल इंडियन रेसलिंग कम्युनिटी के लिए क्यों बड़ा होने वाला है, एनी हिंट?
तो भाई हिंट I don't know मैं अलाउड हूँ कि नहीं कोई भी हिंट देना, लेकिन मैं एक ही वर्ड्स या फ्रेज यूज़ कर रहा हूँ बार बार, ईयर ऑफ अनाउंसमेंट्स, और वो डेफिनेटली होने वाला है। बस मैं कहूँगा कि कुछ चीज़ें Rohit के हेल्थ की वजह से डिले हो गई हैं और हम जल्द जरूर कोशिश करेंगे as soon as is okay कि हम उसको एग्जीक्यूट कर पाएँ। तो डेफिनेटली आप उसके लिए स्टे ट्यून्ड रहें। It's the year of announcements. अगला क्वेश्चन यहाँ पे आता है क्लैश किंग्स की तरफ से, क्या शेन मैकमैहन सच में ऑल एलीट हो जाएंगे? अगर ये हो गया तो ये बहुत शॉकिंग होगा, आपके क्या थॉट्स हैं? तो भाई डेफिनेटली इसकी पॉसिबिलिटी हो सकती है। I don't know कि कहाँ पे टॉक्स हैं, लेकिन रूमर से बताते हैं कि AEW को शेन मैकमैहन ने और शेन मैकमैहन ने भी AEW को रीच आउट करा, कुछ तो बात हुई और टोनी खान कह रहे हैं हम तो वेलकम करेंगे शेन मैकमैहन को अपनी कंपनी में। क्या उनका रोल रह पाएगा, क्या उनको कोई रेसल करता हुआ देखना चाहेगा? आई थिंक एक ऑन स्क्रीन फिगर में बहुत बढ़िया शेन मैकमैहन रह सकते हैं और डेफिनेटली शेन की वजह से आईज जरूर जाएंगी AEW के प्रोडक्ट पे। AEW के प्रोडक्ट की अभी मैं बात करूंगा नहीं, वो एक अलग से हम वीडियो बनाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पे WWE WWE की तरफ से। आप हमेशा वो यश नाम के बंदे का क्वेश्चन पिक करते हो, कभी हमारा भी कर लिया करो भाई। और ये जो CM Punk and Drew की स्टोरी है, इसका एंड आप कैसे देख रहे हो भाई? यश जो भी है भाई तुम्हारे अगेंस्ट हो गए हैं लोग, इतने तुम्हारे क्वेश्चन पिक कर लिए। I don't know इतने सारे यश होते हैं कि किस यश का मैं हर बार कमेंट पिक कर रहा हूँ, लेकिन ये जो एंड है इस फ्यूड का बिल्कुल अभी होना नहीं चाहिए किसी भी टाइम पे। आई थिंक अगले साल भी रेसलमेनिया तक सेम स्टोरी लाइन में भटकते हुए हमें दिखने चाहिए CM Punk and Drew McIntyre, सिर्फ इतना ही मैं बोलूंगा। एंड आज का फाइनल क्वेश्चन आता है, ओ माय गॉड, यश की तरफ से, और आई थिंक ये क्यू एंड ए अलर्ट लिखा हुआ है तो इसलिए मैंने शायद क्वेश्चन पे मेरी आके गई हूँ। बट भाई जो पिछला क्वेश्चन था WWE की तरफ से, भाई देख लो आपने नाम लिया और यश हाजिर हैं। So as seen Wyatt Sicks debut recently, what can we expect from this faction and will they ever deliver the things Bray wanted? भाई ब्रे वायट का जो विजन था अपनी इस फैक्शन को, अपने कैरेक्टर को लेकर, वो बहुत डीप है, वो बहुत बड़ा है। लेकिन हमने उनकी डॉक्यूमेंट्री में देखा कि WWE को काफ़ी दिक्कत हो रही थी वैसे काम करने में। तो होपफुली अभी जैसे मैंने आपको बताया भी था कि ये जो कैरेक्टर्स हैं सारे वायट सिक्स के, इनमें एक ह्यूमन टच WWE डालने वाली है, इसीलिए इतनी जल्दी रिवील कर दिया गया कि अंकल हाउडी बो डैलस हैं, ताकि वो परफॉर्म इजीली कर पाए, लेकिन स्टोरी टेलिंग में बहुत ज़्यादा वो इस बार इनपुट डालेंगे। एंड होपफुली जो इकलौता मोटिव है बो डैलस का इस पूरी चीज़ को बनाने का, that is to give the tribute to his brother, जो और कोई इस दुनिया में नहीं दे सकता। तो होपफुली वो चीज़ कर पाएंगे। होपफुली WWE का पेशेंस होगा इस बार वायट सिक्स के साथ कि वो लॉन्ग टर्म इस चीज़ को टेस्ट करना चाहते हैं, विंस की तरह नहीं कि दो हफ्ते काम नहीं किया तो हटा दो इसको या पूरी स्टोरी ही चेंज कर दो। तो गाइस ये थे आज के questions. Thank you so much जिन लोगों ने भी कमेंट करा। अगले थर्सडे दोबारा पोस्ट चलेगी, तो अगर आपका क्वेश्चन पिक नहीं हुआ, every week we will do a Q and A on Friday. Thank you so much. अगर आपको जवाब अच्छे लगे तो लाइक जरूर कर देना वीडियो को, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो। Thank you so much for watching. मैं हूं आयुष और आप देख रहे हैं Wrestle India.